हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टूडेज जेली केसी आज लाएं हूं कुछ हेल्थ टिप्स दिन की करें हेल्दी शुरुआत सुबह उठने से लेकर रात में सोने तक ऐसी रखे दिन चरिया फिर देखिये लाब इम्मिनूटी को बढ़ाने के लिए फिटनेस को ठीक रखने और बिमारियों से बचने के लिए आज और अभी से दिन चरिया में कुछ बदलाव करें सुबह गरम पानी और फिर तीस मिनट का व्याम करें स्वास्त विशेशग कहते हैं शरीर को स्वस्त रखने के लिए जरूरी है कि आपकी डायट और दिन चर्या की आदते सही हो सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के सेवन की आदत बनाए भरपेट पानी पीने से डिहाइड्रेशन का जोखिम कम होता है और शरीर से विशाक्तता दूर होती है इसके बाद रोज सुबह कम से कम तीस मिनट योग व्यायाम के लिए समय जरूर निकाले आपको शारीरिक बानसिक दोनों तरस से फिट रखने में ये आदतें विशेश लापकारी हो सकती है पोश्टिक नाश्ता और भोजन आहार हमारे लिए उर्जा का स्रोत है अध्यनों से पता चलता है कि जिस प्रकार का भोजन हम करते हैं उसका हमारी सेहत पर सीधा असर होता है आहार में सुबह का नाश्ता सबसे महत्तोपुन है भरपेट नाश्ता करें जिसमें फल, कच्ची सबजियां, अंडे, दूद, नट्स, सीड्स की मात्रा जरूर हो रात में करीब 8-10 घंटे खाली पेट के बाद शरीर को सुबह स्वस्त और भरपेट आहर की अवशक्ता होती है दोपहर का भोजन भारी ना हो इसमें हरी सबजियों, साग, दही को शामिल करें थाली में रंग बिरंगी सबजियां हो कच्ची सबजियों का सैलड आपको पोश्टिकता देता है भोजन के बाद कुछ मिनट के लिए वोक की आदत बनाए दिन में जादा बैठे नहीं, पानी पीते रहें जादा समय तक बैठना कई बीमारियों को बढ़ने वाला हो सकता है अगर आप ओफिस में काम करते हैं और लंबे समय तक बैठना होता है तो हर आदे घंटे पर कूर्सी से उठें और शरीर को स्ट्रेच करके आसपास जरूर टह लें शारीरीक रूप से निश्क्रियता भढ़ने से ब्लड प्रेशर, शुगर जैसी समस्याओं का खत्रा हो सकता है इसके अलाबा हर आदे घंटे पर थोड़ी-थोड़ी मात्रा में पानी पीने का लक्ष बनाए शरीर को हाइडरेट रखना हर मौसम में जरूरी है दिन में कम से कम 3-4 लीटर पानी पीने का लक्ष रखें जल्दी डिनर और अच्छी नींच जरूरी शाम के समय डिनर जल्दी करने की आदत बनाए शाम को 6-7 बज़े के बीच का समय सबसे उप्युक्त माना जाता है डिनर हमेशा कुछ हलका होना चाहिए इसमें कोश्टिक चीजों हरी सबजियों को शामिल करें रात में फल ना खाएं डिनर के बाद कम से कम 10-15 मिनट की वॉक करें रात में 10 बज़े तक सोने के लिए जरूर चले जाएं सोने से पहले गरम दूद में एक चूटकी हल्दी मिलाकर इसका सेवन करना आपकी इम्मिनूटी बढ़ाने और कई रोगों को बचाने से सायक है इन आदतों का अगर रोजाना पालन किया जाए तो आप सिहत में बहतर सुधार पा सकते हैं यह लेक मेडिकल रिपोर्ट से एकत्रिक चानकारियों के आधार पर तयार किया गया है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शियर सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पर वाचिंग